इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों डलको फ्लैक्स टैबलेट के बारे में जो आपको कुछ इस फरकार से देखने को मिल जाएगी ये दोस्तों 10 टैबलेट आती है लगबग 12 रुपे की तो छोटी सी टैबलेट होते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा काम किये होती है इस टैबलेट का बहुत ज़्यादा यूस के जाता है ये एक बेस्ट लाइक्जिटिव टैबलेट में से एक आती है तो आज किस वीडियो में हम डलको फ्लैक्स के बारे में पूरी तरके से समझेंगे किस प्रकार से इस चैबलेट को यूस के जाता है कौन-कौन से form में आपको यह देखने को मिल जाता है क्या इसके side effects होते हैं doses क्या होना चाहिए तो वीडियो को अन तक देखते रहेगा Delcoflex आपको medical store में easily मिल जाएगी Sanofi Pharma की तरफ से देखने को मिल जाती है यह आपको 5MG में और 10MG में होती है 5MG में जब ज़्यादा चाहिड के लिए useful होती है और 10MG में adult के लिए और साथ में यह Suppository की form में भी मिल जाता है यानि जिनको बहुत ज़्यादा problem होती है तो उनको Suppository की रूप में बच्चों को जैसे हो जाता तो बच्चों को दिया जाता है इसमें जो ingredients होता है वो single ingredients होता है जिसमें होता है विसो कोडाइल 5MG में 10MG में available आपको हो जाएगा Lexative tablets है जो आपके मलत्याग करने की जो इक्षा होती है अंदर के आंतों को Speed को बढ़ने में मदद करता है जिन लोगों को पेट की बहुत जाद दिक्कत रहती है जैने कबज की problem रहती है पेट साब उनका सही से नहीं होता है पेट साब करते समय सुभे को बार बार जाना पड़ता है या फिर जैसे थोड़ा गुदा मार्क से थोड़ा बोताता है कब पेट फूला रहता है खटे ड करनी होती है आंतों की या उनको कोई टेस्ट करवाना होता है खाली आप पेट का उनके आंतों की सपाई के लिए भी डलको फ्लाक्स टैबलेट का इसली यूज करवाय जाता है इसका action कैसे करता है यह mode of action क्या होता है यह जब आपके पेट भी जाती है तो आंतों की गति सिल जाते हैं सबसे पहरा होता है कि इससे डाइरिया की शिकायद भी हो सकती है याई दस्त की आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है अगर आप इसका ओबर डोज ले लेते हैं साथ में मिलते आना उल्टे आना चक्कर आना जैसे कंडिशने तब ही होती है जब आप बार बार अगर आपको इसके में कोई रहसज हो रहे है चखत्ते हो रहे हैं तो भी इसके बार में डॉक्टर से मिलियेगा और दवाई को बंद कर दीजिएगा अब इसका पृपली डोज क्या होता है या लेने का तरीक्स क्या होना चाहिए इसका इसको दोस्तों रात को सोते समय लिय का यूज करना है सोते टाइम पर यानि जैसे कि आप बैट पर जाते हो तो एक गिलास गरम पाने लिजी और टैबलेट को अगर निगल लीजीगा और उसके बाद आपने सोना है दिन में जाल तर ये टैबलेट अच्छी काम नहीं करती है क्योंकि दवाईयों का फंडा होता है जब आपके आंतों को रिलैक्सेशन हो जाया तब ही जा कि ये आपको काम करती है तो दोस्तों ये था कोछ डलको फ्लैक्स टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगे होगी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर सरूर कर लिजीगा तो मिलते परने वीडियो में ओके बैटा टैन थैंक्यों फॉर वाचिंग